हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme GT Neo 2 के स्क्रीन टाइम आउट के बारे में। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। ओके, तो सबसे पहले आप लोग को सेटिंग्स ओपन करना है, उसके बाद यहाँ पे डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस पे क्लिक करना है और इस पे क्लिक करने के बाद आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे सिंपली देखिए स्क्रीन ऑटो स्क्रीन ऑफ का ऑप्शन मिला है, इस पर क्लिक करेंगे हम और ये मिनिमम रहता है पंद्रह सेकंड तक और मैक्सिमम कर सकते हैं हम इसको तीस मिनट तक। तो यहाँ पे मैं आप लोग को डिटेल में बता दूँ, देखिए अगर आप लोग पंद्रह सेकंड करते हैं तो पंद्रह सेकंड के बाद अगर आप लोग इस स्क्रीन को टच नहीं करें तो स्क्रीन जो है पंद्रह सेकंड बाद बंद हो जाएगी। अगर आप लोग तीस सेकंड करते तो तीस सेकंड बाद बंद होगी। वैसे ही आप लोग तीस मिनट करते तो स्क्रीन जो है तीस मिनट बाद बंद होगी। सो आप लोग के ऊपर डिपेंड करता है कि आप लोगों को कितना टाइम आउट यहाँ पे रखना है, ठीक है ना। तो इस टाइप से आप लोग स्क्रीन टाइम आउट को सेट कर सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.